नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर मेरे सभी प्यारे दर्शकों का। आज है हम कटनी के आर के एग्रो फार्म पर और जो आप मेरे पीछे हॉल देख रहे हैं ये इनका ब्रूडिंग हॉल है। और अपन ने इनके पिछले वीडियोस में भी आपने देखा होगा कड़कनाथ का पालन, RIR का पालन जो कि फुली ऑर्गेनिक तरीके से करते हैं। तो ये ऑर्गेनिक तरीका है क्या, किस तरीके से हम फीड की कॉस्ट को कम कर सकते हैं और मुर्गी पालन को फ़ायदेमंद बना सकते हैं, इसके वीडियो में इसके बारे में हम जानकारी तो लेंगे ही लेंगे, परंतु आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो छोटे चूज़े होते हैं, जो डे वन ओल्ड चूज़े होते हैं, चिक्स होते हैं, उनकी देखरेख किस तरीके से करी जाए, ब्रूडिंग किस तरीके से करी जाए, उनको खाने के लिए क्या दिया जाए, उनका वैक्सीनेशन शेड्यूल क्या होता है और ये ब्रूडिंग जो है कितने दिनों तक की जाती है, इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहें और हाँ, चैनल पर इस तरीके से ढेर सारा प्यार दिखाने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। तो चलिए चलते हैं और मिलते हैं फार्म ओनर सर स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका। जो भी दर्शक हमें देख रहे हैं उनका उनको आप अपना एक परिचय दे दीजिए, आप कहाँ से अपना फार्म कितने दिनों से रन कर रहा है।
जी नमस्ते, मेरा नाम मयूर है, मैं कटनी का रहने वाला हूँ। आर के एग्रो फार्म मेरी जो फर्म बनाई है मैंने, इसको मैं चार साल से चला रहा हूँ।
जी।
चार साल से पोल्ट्री का काम कर रहा हूँ और केवल देसी और कड़कनाथ सेगमेंट पे ही काम कर रहा हूँ मैं।
हाँ। अच्छा सर, आज जो हमें चूज़े आप दिखाने वाले हैं ये कौन सी ब्रीड के चूज़े हैं?
जी। जी। क्योंकि ये जिन दर्शकों ने मेरी पहली वीडियो देखी होगी RIR पे संबंधित, जो कि मैंने लॉकडाउन से पहले बनवाई थी, तो लॉकडाउन के बाद एक्चुअली हुआ क्या कि पूरा मेरे को लॉट बेचना पड़ा मजबूरन, तो फिर वापस से मैंने नई शुरुआत करी है RIR से, और आज मैं RIR की आपको दिखाना चाहूँगा जो मेरा नया लॉट डला हुआ है RIR के चिक्स का।
जी। हाँ। चलिए सर, चूज़े देखते हैं आपके।
जी आइए।
चलिए दर्शकों, आप ये देख सकते हैं इन्होंने ब्रूडिंग हॉल तैयार कर रखा है, है ना, और किस तरीके से टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है ये हम देखेंगे। और ये थोड़े से इनके चूज़े आप देखिए, एक बार नज़र कर लेते हैं। और यहाँ पर जैसे ये ब्रूडिंग हॉल है तो यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, तो अपन बाकी बातें जो हैं वो बाहर करेंगे। आप ये चूज़े देख सकते हैं, यहाँ पर इन्होंने बल्ब लगाया हुआ है और जो डिंकर फीडर जो कि चूज़ों के लिए वो मिलते हैं, छोटे साइज़ के होते हैं, उन्होंने उनका उपयोग किया हुआ है। तो सर अ, सबसे पहले हमें ये समझाइए कि ये जो चूज़े आप लेकर आए हैं कितने दिनों के चूज़े हैं?
जी मैंने तो वन डे ओल्ड चिक्स लाए थे और आज ये दस दिन के बच्चे हो गए हैं RIR के।
हाँ हाँ जी और मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा, यह सवाल भी उनका रहता है, मेरे मन में भी ये सवाल उठता है कि जब हम छोटे चूज़े लेकर आते हैं तो जिस प्रकार मुर्गी सेकती है, रखती है, जो देसी मुर्गियाँ होती हैं, उस प्रकार हमें भी सेवन उनकी सेवा करनी पड़ती है और इस प्रोसेस को हम ब्रूडिंग कहते हैं।
जी। जी। हम्म।
तो थोड़ा सा हमें ब्रूडिंग के बारे में समझाइए कि किस प्रकार उसको रखा जाता है, क्या टेम्परेचर होना चाहिए।
जी। देखिए, ब्रूडिंग प्रोसेस सबसे इम्पोर्टेंट प्रोसेस होती है जब अपन एक दिन का चिक्स लाते हैं तो।
जी। हम्म हम्म।
ब्रूडिंग मतलब ये होता है कि जो एक मुर्गी जो एक नेचुरली काम करती है वो ही उस, उसके बावजूद जैसे अपन उसको कर रहे हैं तो अपन भी ब्रूडिंग करते हैं, उसको आर्टिफिशियल ब्रूडिंग कहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
जो अपन कर रहे हैं वो आर्टिफिशियल तरीके से कर रहे हैं, बल्ब लगा के। जो मुर्गी होती है वो नेचुरल कर रही है उसको।
जी।
तो उसमें होता क्या है कि अपन को टेम्परेचर रखना पड़ता है, thirty five degree plus temperature रखना पड़ता है इसमें, क्योंकि जो एक दिन का बच्चा रहता है उसको गर्माहट चाहिए रहती है, जो कि एक मुर्गी नेचुरल तरीके से प्रदान करती है और अपन को उसको 100 वाट और 200 वाट के बल्ब के द्वारा अपन प्रदान करते हैं।
हम्म।
जी, और उससे फिर जब एक दिन से अपन चालू करते हैं तो इनको बाकायदा अपन अच्छा ये, ये मंथ भी कौन सा चल रहा है उस पर भी डिपेंड करता है। गर्मियों में कम ब्रूडिंग की जाती है, ठंडियों के टाइम में बहुत ज़्यादा ब्रूडिंग की आवश्यकता होती है, क्योंकि बच्चा जो है वो टेम्परेचर नहीं झेल पाता, एक दिन का बच्चा टेम्परेचर नहीं झेल पाता।
तो आपने दिनों की बात कही, तो मैं मेरा सवाल वही है कि मान लीजिए हम जो नॉर्मल चूज़े हैं या जो desi murgi के जो चूज़े होते हैं उनकी कितने दिनों तक ब्रूडिंग कर सकते हैं?
जैसे मैंने बताया मंथ देखा जाता है, बाकी हाँ अगर जून या जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर ये देखें तो ये मौसम जो रहते हैं इसमें गर्मी और उमस ज़्यादा रहती है, तो इसमें अपन पंद्रह दिन तक अगर उनकी पर्याप्त ब्रूडिंग कर सकते हैं, जिसमें आप इनकी दो वैक्सीन आप करते हैं और एक वैक्सीन इनको लग के आती है जिसका नाम है मैरिक वैक्सीन।
हम्म हम्म। हम्म
इसके बाद सातवें दिन में जो आप वैक्सीन करते हैं उसको बोलते हैं एफ वन या बी वन, जो भी आप दे सकते हैं, लसोटा के फॉर्म में रहती है।
जी जी जी।
फिर जो पंद्रहवें दिन में दी जाती है उसको वो कहते हैं कंबोरो।
जी।
वैक्सीन इनकी बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहती है, ब्रूडिंग में सबसे इंपॉर्टेंट रहती है वैक्सीन।
जी।
हर किसान भाई को वैक्सीन के बारे में नहीं है जानकारी।
हम्म
वैक्सीनेशन जो अट्ठाईस दिन तक जो उनकी की जाती है बहुत ही ज़रूरी है।
जी।
इसलिए क्या है, आज अगर आप वैक्सीन करेंगे तो आपका बच्चा तीन चार महीने बाद भी सर्वाइव करेगा। लेकिन जो लोग ब्रूडिंग नहीं कर पाते हैं, जो लोग वैक्सीन नहीं कर पाते हैं इनकी ढंग की, तो उनमें बच्चा तो बढ़ जाता है, लेकिन आगे चल के कोई बीमारी आती है, जैसे रानी खेत आती है, तो उस, उसको पकड़ के सब बच्चे जो बड़े रहते हैं वो मर जाते हैं, तो नुकसान काफ़ी होता है उसमें।
हम्म मतलब एक फ्लॉक का फ्लॉक ही ख़त्म हो जाता है।
हाँ, फ्लॉक का फ्लॉक ही ख़त्म हो जाता है इसमें।
जैसे अपन इंसानों में ब्रूडिंग करते हैं तो इम्यूनिटी पावर जो होती है वो थोड़ी सी हमारी बढ़ती है, स्ट्रांग होती है, उसी तरीके से हम चिक्स पर ब्रूडिंग करते हैं। तो सर मैं थोड़ा सा डिटेल में जानना चाहूँगा इनके फीड के बारे में कि मान लीजिए एक दिन का चूजा है, उसे हम नॉर्मल फीड तो दे नहीं सकते हैं, तो किस प्रकार से इसके फीड का प्रबंधन किया जाता है, फीड मैनेजमेंट किस प्रकार होता है और कितने दिनों तक हमें कौन सा फीड देना पड़ता है, इसकी क्वांटिटी के बारे में बताइए हमें।
मेरा सब किसान भाइयों से अनुरोध है, कृपया कर एक दिन के बच्चों को आप घरेलू फीड में मत पालिए।
हम्म
इनके लिए जो प्री स्टार्टर फीड आती है जिसमें हर प्रकार का न्यूट्रिशन प्रोटीन रहता है इनके लिए, तो सबसे पहले जो फीड लगती है वो लगती है प्री स्टार्टर।
जी। जी। हम्म। जी।
जिसको अपन जो बॉयलर में यूज़ होती है वही अपन देसी चीज़ों में कड़कनाथ में यूज़ करते हैं। तो जो प्री स्टार्टर है वो अपन इसको यूज़ कर सकते हैं 10 से 15 दिन तक प्री स्टार्टर यूज़ कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
प्री स्टार्टर एक्चुअली बहुत महीन होता है जो कि इनको खा सकते हैं, ये मोटा दाना नहीं होता उसका।
हम्म। हम्म। जी।
तो प्री स्टार्टर सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनको मजबूती देता है छोटे में ये।
हम्म।
उसके बाद फिर अपन स्टार्टर में आते हैं, पंद्रहवें बीसवें दिन के बाद स्टार्टर में आते हैं।
हम्म।
फिर जब ये बड़े हो जाते हैं तो आप फिनिशर पे जा सकते हो डायरेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें।
कितने दिनों तक अपन स्टार्टर फ़ीड खिला सकते हैं?
प्री स्टार्टर तो एक दिन से लेके आपको पंद्रह दिन तक खिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म। हम्म।
पंद्रहवें दिन के बाद आप इनको ग्रोअर जिसको कहते हैं या स्टार्टर जिसको कहते हैं, आप उस पर मूव कर सकते हो उसमें।
उसमें मूव कर सकते हैं।
जी।
सर आपने जैसे वैक्सीनेशन की बात कही थी, इस ब्रूडिंग पीरियड में ये जो छोटे बच्चे होते हैं, हमें कब कब वैक्सीन करना रहता है, कब कब किया जाना चाहिए और विधि के बारे में अगर डिटेल में आप जानकारी देंगे तो जो भी किसान भाई देख रहे हैं वो आसानी से समझ सकेंगे।
हम्म।
और बहुत सारे किसान हमारे साथ तो ऐसे जुड़े हैं, आप आपने भी देखा होगा, आपके आपके पास बहुत सारे दर्शकों के, बहुत सारे किसानों के सवाल आते रहते होंगे जो बिल्कुल रूरल एरिया से हैं और वो मुर्गी पालन को अपनाना चाहते हैं, तो वो बाकायदा अपने चैनल को देखकर नोट्स भी बनाते हैं।
जी। जी।
तो उनके लिए आप विधि भी समझाएँ और कितने दिनों में दिया जाता है इसके बारे में भी समझाएँ।
जी देखिए, सबसे पहले वैक्सीन जो होती है वो फर्स्ट डे में होती है, जो कि जहाँ से आप हैचरी से ले रहे हैं वो आपको प्रोवाइड करते हैं।
हम्म।
सबसे पहली वैक्सीन होती है मैरिक वैक्सीन, जो इनके नेक पे लगती है।
जी। जी।
उसके बाद सातवें दिन पे अपन आते हैं, सातवें दिन पे इनको लगती है बी वन एफ वन भी बोलते हैं, लसोटा कहलाती है वो।
हम्म।
वो उनको या तो आप आई ड्रॉप देते हैं, आई में देते हैं, या तो फिर आप इनको ठंडे पानी ठंडे दूध में देते हैं, वो भी केवल आधे घंटे के लिए ही दे, देते हैं इनको आप।
हम्म। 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 हम्म।
सब पहले इनके यहाँ से पूरा पानी की व्यवस्था, ड्रिंकर सब हटा लिया जाता है, उसके बाद ही आप उसको देते हैं, क्योंकि ये गर्म हुई तो ये नुकसान करेगी।
हम्म। हम्म।
इसको ठंडे पानी में दिया जाता है, ठंडे में हर चिक्स इसको ले लेता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर अपन पंद्रहवें दिन में आते हैं, तो बाकी जो भी वैक्सीनेशन है पंद्रहवें दिन वाली, इक्कीसवें दिन वाली, या तो कोई जो अट्ठाईस दिन भी करता है, तो वो सब जो भी वैक्सीनेशन है वो सब अपन इनको पानी में देते हैं, क्योंकि पानी से ही इनकी प्रॉपर वैक्सीन इनके बॉडी में जाती है।
हम्म। हम्म। जी।
जी
तो सर मैं ये जानना चाहूँगा, ये जो चूज़ा है आप है अभी रख रहे हैं, तो क्या ये सेल के लिए भी है? अगर मान लीजिए कोई किसान चाहता है तो मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी कितना रखे और आप किस उम्र के चूज़े बेचते हैं?
बिल्कुल, मैं तो किसानों के लिए ही यहाँ चिक्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। किसान को जिस दिन का बच्चा चाहिए मैं उस दिन का बच्चा इनको प्रोवाइड करता हूँ।
हम्म।
एक दो दिन का बोलेंगे एक दो दिन का प्रोवाइड कर दूंगा, वैक्सीन वाला बोलेंगे वैक्सीन वाला प्रोवाइड कर दूंगा।
हम्म। हम्म।
मेन अभी कोरोना के बाद से रेलवे की थोड़ी समस्या आई है भेजने में, तो रेलवे के द्वारा कम भेज सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
बाकी मैं कटनी से हूँ, एमपी से।
हम्म।
आप कोई भी मेरे फार्म विजिट कर सकता है, फार्म आके मेरे से बच्चा ले सकता है और साथ ही साथ मेरे से समझ भी सकता है कि इसको कैसे पालें, ऑर्गेनिक कैसे पालें, जो कि मैं अब, अब पहले से ही इस चीज़ में चर्चा कर रहा हूँ कि इसको नेचुरल कैसे पालें।
हम्म। हम्म।
तो जी।
जी, तो मेरा ये सवाल है, जैसा कि अपन ने वीडियो के शुरुआत में ही कहा था कि आप बहुत पहले से, अपन ने इनके एक से डेढ़ साल पहले वीडियो शूट किया था, तब से ये सर ऑर्गेनिक तरीके से मुर्गियों का पालन कर रहे हैं। तो ये ऑर्गेनिक है क्या, आप किस तरीके से कर सकते हैं? और सबसे बड़ी बात आती है, अगर हम Desi murgi palan की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो खर्चा हमारा लगता है वो फीड पर लगता है, और सर ने बिल्कुल बहुत ना के बराबर खर्चा जो है वो कम कर दिया है। कहा जाए तो ना के बराबर खर्च हमारा फीड पर होता है, तो उसके बारे में थोड़ा सा समझाइए।
आ, आ, क्योंकि देखिए इस साल जो है फ़ीड की स्थिति बहुत ही मतलब ख़राब है। किसान जो पोल्ट्री से जुड़े हैं उनको पता होगा यहाँ हमारे एमपी में आज पचास रुपये के जी प्री स्टार्टर चल रहा है।
हम्म। हम्म।
मतलब ये सोयाबीन का जो रेट बढ़ा है उसके कारण फ़ीड के जो रेट हैं बहुत हाई फाई हो गए हैं।
जी। जी।
पचास रुपये किलो का दाना खिलाना पड़ रहा है।
हम्म।
लेकिन हाँ इस चीज़ से मेरे को बहुत ज़्यादा बेनिफिट है कि क्योंकि मुझे इनको एक महीने तक ही इनको दाना पे देना है। एक महीने चालीस दिन, तीस से चालीस दिन दाने पे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद में जो आप एरिया देख रहे हैं मेरे पीछे, इनको वहाँ मैं खुला कर दूँगा, फ्री रेंज कर दूँगा और केवल मैं मक्के का यूज़ करूँगा, मक्के के दलिया का।
हम्म।
इनको फिर मैं फ़ीड नहीं खिलाऊँगा क्योंकि मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। पचास रुपये किलो, चालीस रुपये किलो की फ़ीड मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, मैं ख़रीद नहीं सकता। और मैं सब किसानों से भी यही निवेदन करूँगा कि आप जो फ़ीड यूज़ करें उसको केवल और केवल तीस से चालीस दिन, पचास दिन तक ही यूज़ करें, क्योंकि इतनी महंगी फ़ीड खिलाने के बाद अगर उसका रेट नहीं मिलता है तो उसका कोई सेंस नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
और ऑर्गेनिक करेंगे, देसी करेंगे, एक महीना लेट ज़रूर होगा अपना, अपनी ग्रोथ जो मुर्गों की होगी एक के जी आने में, लेकिन बहुत ही आपका कॉस्ट बचेगी उसमें, फ्री रेंज में आपकी कॉस्ट बिल्कुल बचेगी।
हम्म। तो सर जो अभी आप चूजे दिखा रहे थे हमें, तो ये RIR का है, तो थोड़ा सा अपन इस ब्रीड के बारे में जानकारी लेते हैं कि सर ये कितने दिनों पर तैयार हो जाती है और मार्केट पे प्राइस क्या मिलता है इसका?
जी। जी। देखिए RIR का सबसे पहले फुल फॉर्म बता दूँ। आर आई का फुल फॉर्म होता है रोड आइलैंड रेड।
हम्म। हम्म।
ये अमेरिकन ब्रीड है, बाहर की ब्रीड है ये।
हम्म।
इस ब्रीड को लोग इसलिए पालते हैं क्योंकि उनको सबसे मेन मस, जो उनका एम रहता है, मकसद रहता है, वो है अंडे का, अंडे का उत्पादन।
हम्म। हम्म।
अंडे का उत्पादन, देसी अंडा उत्पादन RIR ब्रीड से कोई ब्रीड अच्छी नहीं करती।
बिल्कुल, बिल्कुल।
इसका जो भी प्रोडक्शन है, एग प्रोडक्शन है, कोई भी ब्रीड से आप कंपेयर कर लें, सबसे ज़्यादा है।
जी।
एक RIR ब्रीड हो गई, एक ब्लैक एस्ट्रोलॉप ब्रीड हो गई। तो RIR ब्रीड जो है उसके सबसे ज़्यादा एग प्रोडक्शन होता है और फ्री रेंज में भी वो पल सकती है।
जी, जी।
बहुत ही अच्छी ब्रीड है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जो आपके जो किसानों ने पिछली वीडियो देखा होगा तो मैंने फ्री रेंज पे ही पाली थी RIR ब्रीड और उनका प्रोडक्शन लाजवाब रहा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जी।
लगभग कितने अंडे मिल जाते हैं?
RIR ब्रीड का जो लोग कहते हैं ढाई सौ तीन सौ अंडे, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
इसके ढाई तीन सौ अंडे नहीं आते हैं, जो कि मैं क्योंकि आपको गलत जानकारी नहीं देना चाहता।
हम्म, हम्म। हम्म।
इनका जो अंडा आता है वो 180 से 200 अंडे आते हैं, जो कि कोई भी आप नस्ल देख लीजिए, उससे ज़्यादा ही प्रोडक्शन है इसका। लोग कहते हैं वीडियो में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। RIR जो इंडिया में है उसका प्रोडक्शन 180 200 प्लस है।
बस।
जी।
और लगभग कितना फ़ीड खाकर ये अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है? और दर्शकों मैं बताना चाहूँगा कि जो अंडे वाली मुर्गियाँ होती हैं जनरली वो 150 दिन का समय तो ले ही लेती हैं, आप ये मान के रखें कोई भी ब्रीड हो। तो सर इस 150 दिन में तैयार करने पर लगभग जो किसान अगर जैसे आपकी पद्धति है फ्री रेंज की, तो आप तो 100 दिन तो लगभग किस मुर्गियों को आप फ्री रेंज पर रखते हैं, तो कितना खर्चा लग जाता है इसके बारे में?
देखिए, मैं वापस से किसानों को यही चीज़ बोल रहा हूँ, अगर वो दाने पे काम करेगा, मतलब फीड पे काम करेगा, जो बॉयलर फीड चलती है, तो उस पर इनको खर्चा आ जाएगा ढाई सौ से दो सौ अस्सी साढ़े पाँच महीने तक, जब तक अंडे का उत्पादन नहीं है।
हम्म। जी।
अंडे के उत्पादन के बाद तो आपको फीड देना ही है इनको, जो फीड पे काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म
तो ढाई सौ से दो सौ अस्सी आज के रेट के हिसाब से मैं आपसे बात कर रहा हूँ। बाकी अगर आप फ्री रेंज करते हैं इसको, तो मैंने आपको बताया तीस चालीस दिन का होता है, जहाँ इसने वज़न पकड़ा चार पाँच सौ ग्राम, तो हम इनको फ्री रेंज कर देते हैं। फ्री रेंज करने के बाद हमारी कोई कॉस्ट नहीं लगती है।
हम्म।
ये हमारी समझ लीजिए मुश्किल से मुश्किल डेढ़ सौ रुपये बैठती है। अंडे देने वाली मुर्गी, मुर्गी जो हमको पड़ती है वो डेढ़ सौ रुपये की पड़ती है उसके बाद फ्री रेंज में।
जी। फ्री रेंज। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। और अगर मुर्गी पालन से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप सर से संपर्क कर सकते हैं। सर का नंबर जो है मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। Thank you, thank you very much.